दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको नोब्रोकर एप्लीकेशन के बारे में कुछ बताने वाला हूं और नोब्रोकर एप्लीकेशन के साथ जो प्रॉब्लम्स मुझे हो रही है वो भी आपको मैं बताने वाला हूं। ठीक है, यहाँ पर मैं नोब्रोकर एप्लीकेशन के अंदर आ चुका हूं और जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि नोब्रोकर जो एप्लीकेशन है वो हम सभी को 5 लाख रुपए तक का इंस्टेंट कैश प्रोवाइड करवाता है। एक बात मैं यहाँ पर आप सभी के लिए जानकारी के लिए बता दूं कि नोब्रोकर एप्लीकेशन में जो आपको instant personal loan दिया जाता है वो बहुत कम ब्याज पे दिया जाता है। अभी तक का जितने भी प्ले स्टोर पर लोन एप्लीकेशन है उनमें से सभी से टॉप ये एप्लीकेशन मुझे लगा, क्योंकि इसका जो एपीआर है वो बहुत ज़्यादा कम है। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों मैं इस एप्लीकेशन को पिछले कई सालों से कंटिन्यू यूज करता आ रहा हूँ, लेकिन जो instant personal loan का ऑप्शन यहाँ पर आप देख रहे हो, इसमें मैं जैसे क्लेम नाउ पर क्लिक करता हूँ, क्लेम नाउ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देखोगे नोब्रोकर कह रहा है कि get up to 10 lakh rupees instant cash. And यहाँ पर दोस्तों आपको मैं बता दूं इंटरेस्ट जो रेट है इसका स्टार्टिंग में 12.99% है, मतलब कि 1.2% 3% है, वो भी दोस्तों 100 रुपये पे, और ये 12.99% ये 1000 रुपये का इंटरेस्ट है। ठीक है, और यहाँ पर फ्लेक्सिबल जो है आपको विड्रॉ एनी टाइम एनीवेयर मिल जाएगा। एंड यहाँ पर how does how do N V, N B instant cash work, देखो सबसे पहले आपको नोब्रोकर में आना है और अपनी जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट करना है। उसके बाद दूसरे स्टेप में आपकी केवाईसी वेरिफिकेशन की जाएगी। केवाईसी वेरिफिकेशन में Aadhaar card, PAN card, selfie लिया जाएगा। एंड तीसरे स्टेप में आपको ई मैंडेट चालू करना पड़ेगा। ई मैंडेट चालू करने से दोस्तों आपकी जो ईएमआई है ऑटोमेटिकली बैंक से कट होती रहेगी। और चौथे स्टेप में आपका जो लोन है आपके बैंक में विड्रॉ हो जाएगा और आप उस लोन को लेकर के आनंद कर सकते हैं। सो दोस्तों इस लोन को लेने के लिए मैं नोब्रोकर एप्लीकेशन में पिछले एक साल से लॉगिन करके रखा हूं एंड एक साल से नोब्रोकर एप्लीकेशन में कुछ ना कुछ वर्क करता रहता हूं। लेकिन मैं जैसे यहाँ पर इंस्टेंट कैश लोन पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं नोब्रोकर वाले क्या बोल रहे हैं, join the best list will be, will be contact you soon. Join waitlist पर क्लिक करते हैं, सबमिट रिक्वेस्ट चली जाती है। एंड दोस्तों इसके बाद में यहाँ पर कुछ भी रिस्पॉन्स देखने को मुझे नहीं मिलता है। मेरे भाई मैं आपको बता दूं पिछले कई सालों से, मतलब एक साल तो हो ही गया है, पिछले एक सालों से मैं इस लोन को लेने के लिए बेकरार हूं, लेकिन ये कंपनी मेरा जो प्रोफाइल है वो हमेशा वेट लिस्ट में डाल देता है। अब इनको क्या दिक्कत हो रही है वो मुझे पता नहीं चल रहा है। हालांकि मैंने कंपनी वालों से एक बार कॉल किया था एंड इसके बारे में पूछा था। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं इसका सॉल्यूशन क्या है। देखो भाई, यहाँ पर अगर आपको भी यही प्रॉब्लम आ रही है वेट लिस्ट वाली, तो इसका क्या सॉल्यूशन है मैं आपको बताता हूँ। देखो, सबसे पहली बात तो नोब्रोकर में होता क्या है, जब आप instant personal loan लेने जाते हो तो अगर आपके एरिए में सर्विसेबल होगी इनकी कंपनी तो आपको यहाँ पर nobroker लोन प्रोवाइड करवा देती है, क्योंकि इनका जो लेंडिंग पार्टनर है वो लिक्विलोन है और अभी एक दो लेंडिंग पार्टनर और बढ़ गए होंगे तो शायद मुझे अभी याद नहीं है, मैं रिसर्च करूँगा तो वो भी बता दूंगा। लेकिन जब मैं इस अब इस प्रोफाइल को बनाया था तो उस वक्त लिक्विलोन था और लिक्वि, लिक्विलोन जो है ना वो हमारे एरिया में नॉट सर्विसेबल है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर जो है ना लिक्विलोन की तरफ से कोई ऑफर नहीं मिल रहा है, इसलिए यहाँ पर मुझे नोब्रोकर कंपनी वाले लोन नहीं दे रहे हैं। हालांकि लो, नोब्रोकर वाले बोल रहे हैं कि अगर आपके व्हाट्सएप पे या आपको मेल के जरिए या आपको कॉल के जरिए कोई मैसेज वगैरह आता है या फिर भाई लिक्विलोन वाले कॉल करें और अप्रूवल दिला देते हैं तो आपको यहाँ पर लोन मिल जाएगा। तो मेरी जो दिक्कत है सबसे बड़ी वो यही है कि this application is not working my serviceable area. अगर ये मेरे सर्विसेबल एरिया में होता तो भैया यहाँ पर डेफिनेटली मुझे कम सिविल स्कोर पे और कम यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स पे एंड कम इंटरेस्ट पे लोन मिल जाता, बट मैं यहाँ पर लोन में लेने में असमर्थ हूँ। मेरे भाई यहाँ पर अगर आपको भी वेट लिस्ट की प्रॉब्लम हो रही है तो आप जो है ना नोब्रोकर के कंपनी वालों से बात कर लें एंड इसका जो भी समाधान है वो पूछ लें। अगर आपके एरिया में वर्क कर रही है कंपनी तो ठीक है, नहीं वर्क कर रही है तो इसके अलावा दूसरे एप्लीकेशन को ट्राई करें ताकि वहाँ से आपको लोन मिल सके, ठीक है। सो फ्रेंड, अभी तो मेरा यहाँ पर वेट लिस्ट में रिक्वेस्ट सबमिट हो चुकी है। ये अगर मुझे लोन मिलता है कभी भी एनी टाइम एनीवेयर तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर दूंगा। आपका भाई आपके लिए ये वीडियो बनाया है और इस प्रॉब्लम का समाधान यही है, ओनली फॉर वेट करना, ठीक है। तो बस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।